हेलो फ्रेंट्स वीडियो में बताई गई इस रेमेडी की एक चमच सुबह खाली पेट एक चमच रात को सोने से पहले आप ले लीजिए विदिन वन मन्थ आप अपना 5-7 kg वेट इसली कम कर सकते हैं अगर आपको बैली फेट हैं, ठाई फेट हैं, प्रेंग निंसी में बड़ा हुआ फेट हैं, आर्म पे बहुत ज़रा फेट जमा हो गया हैं, कुल मिला के ओल ओवर यहाँ आपके पूरी बोडी के फेट को कम करता हैं इसकी खासपात यह हैं, कि यह बीपी के पेसेंट हो, आप सायरेट के पेसेंट हो, टायपटिक पेसेंट हो, पीसी ओडी के पेसेंट हो, हर कोई इसली इसका सेवन कर सकता हैं, इसका कोई भी साइड एफेक्ट नहीं हैं, आठ साल की उमरी के बच्ची से लेकर, साठ साल तक के बड़े बुजर्ग को भी आप इसको दे सकते हैं यह पूई तरीके से सेफ है तो चलिए इस रेमेडी को कैसे बनाना है लेकिन प्रेंड में आपको बता दू इस रेमेडी में टोटल हम चार चीज़ें यूज करने वाले हैं इस चुरन को बनाने में इसके बाद हम पांच छिए कुल भी करनी हैं सो इस वी-डियो को पूरा देखिए गा वह पांचमी चीज़ें आपको देखनी है कि इसमें क्या Mix करना है तो चोटी सी रिक्वेस्टल दो मिनट लगा की वीडियो को पूरा चरूर देखेगा जिससे के आपको पूरा फैयरा इसका मिल पाई इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक दवा लेना है गैस मेंने यहां ओन कर दी हैं हम यह चार चीज़ें यूज करने वाद जिनने हम तवे पे चार से पार्च मेंट के लिए रोष्ट करेंगे वें इसमें बाद लेंगे अजवाइन तो अजवाइन के फाइदे आप सभी जानते हैं अजवाइन को प्राचीन काल से ही वेट को रिड्यूस करने के लिए लोग यूज करते हुए आ रहे हैं जो अजवाइन होती है यह आपके डाइजेस्टिक सिस्टम को स्ट्रॉंग बनाती है आपको Acidity, Curbs, Upper जैसी समस्या है इसको दूर करती है आपके हाजमे को दूर्स्ट बनाती है और आपके बड़े हुए फेट को आपके बड़े हुए वजन को तेजी से कम करने में आपकी मदद करती है जीरा आपको लेना है चार चमद जीरा फिन जीरी के अंदर होता है कैलसियम, सोडियम, आईरान, पोटेसियम जो की आपके बॉड़ी के फैट को रिड्यूस करता है आपकी बॉड़ी में जितने भी टॉक्षिन है उनको पहार निकालने में आपकी मदद करता है आपके आमेले में हाई पोलए पेडिविक प्रॉपर्टी सपना जाती है जिससे फैट्य लिवर और कैलोच्ट्रॉल पूरी तरीक से दूर होता है यह आपके जो पॉड़ी में एक स्टाथ होता है उसे पूछय करती है आपकी बॉड़ी में एक्स्टाव फैट नहीं जम falling दे दो के लिए आपके इम्यू सिस्टम के लिए यानि की औल ओवर पूरी बोड़े के लिए ही आमला बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है चार चमची लेंगे हम यहां आमला दो तो इसके बाद हम डालने वाले हैं काली मिट्स यहां में डालने हूं दस से बारे काली मिट्स काली अनेल्दी फूर्ड खाने से बच जाते हैं और अगर आप अनेल्दी फूर्ड नहीं खाएंगे तो डेफिनिटली आपका वेट कम होगा ही होगा आपको चार से पार्टमेट के लिए इन सारी चीजों को करना है रोश्ट अच्छे से तवे पे जब रोश्ट हो जाती हैं ग जोश्रे होगी में काला नमक को इनहांस करने के लिए दाल रही हूं जया प्रेंट काला नमक इसके टेस्ट को तो बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा लेकिन इसके अंदर होती है एंटी ऑवेसिटी प्रॉपार्टी जो की आपकी मोटापे को कम करती हैं आपकी खाने को तेजी से रेडियूस होता है आपका हाजमत दुरुस्त रहता है मतलब काली नमक के पाइदे होते हैं तो आपको डालना है एक चमच काला नमक और यहां आपका पाउडर बनके रेडी हो चुका है आप इसे वन मन टू मन तक बना के स्टोर कर सकते हैं एयर टाइट कंटेनर टिप में रख सकते हैं अब आपको क्या करना है डेली सुबह खाली पेट आपको एक ग्लास लेना है गुनगोना पानी इसकी लेनी आपको पकी एक चमच लेना है उसके बाद एक ग्लास पानी को पी लेना है ऐसे रात को सोने से पहले लेना है ज्यान दके इस चुरुन को लेने के बा करेंगे वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करेंगे चैनल पर नहीं है चलको सब्सक्राइब करेंगे वीडियो को देखने के लिए थैंक्यों सो मच बाबाई टेक क्या